आज हम लोग महासागरीय संसाधन टॉपिक का विश्लेषण करेंगे। यह बीए पार्ट वन के लिए है। भौगोलिक वितरण की दृष्टि से संसाधनों को दो वर्गों में विभाजित किया जा सकता है, महाद्वीपीय संसाधन और महासागरीय संसाधन। महाद्वीपीय संसाधन वह है जो स्थलखंड पर पाए जाते हैं। आधुनिक विकास और औद्योगिक क्रांति के विकास के रूप में महाद्वीपीय संसाधन ने ही कार्य किया है, लेकिन पिछले 300 वर्षों से महाद्वीपीय संसाधन के तीव्र दोहन होने के कारण उसके समापन का संकट उत्पन्न हो गया है और वैकल्पिक संसाधन के रूप में महासागरीय संसाधनों का विकास किया जा रहा है। जिस प्रकार से स्थल खंड के ऊपर विभिन्न प्रकार के संसाधन पाए जाते हैं, उसी प्रकार महासागरीय जलतल पर पाए जाने वाला या महासागरीय तली पर पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के पदार्थों को, जिनसे कि मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति होती है, चूँकि ये सारे पदार्थ महासागरीय जल के अंतर्गत पाए जाते हैं, समुद्री सीमा के अंतर्गत पाए जाते हैं, इसलिए इन्हें महासागरीय संसाधन की संज्ञा दी जाती है। वैसे तो महासागरों का उपयोग अति प्राचीन काल से ही होता आ रहा है, लेकिन एक व्यापक संसाधन के रूप में इसका उपयोग आधुनिक युग की एक नवीन परिघटना है। सागरों में मछली पकड़ने की वाणिज्यिक क्रिया का विकास पिछले शताब्दी में हो चुका था। अनेक विकसित देशों द्वारा अपने विकसित तकनीकों के माध्यम से छोटे व विकासशील देशों के छिछले सागरों में जब मछली पकड़ना प्रारंभ कर दिया तो अनेक देशों ने इसका विरोध किया। उन्नीस सौ सड़सठ में माल्टा ने इस प्रश्न को संयुक्त राष्ट्र महासभा में उठाया और अनेक देशों द्वारा इसका समर्थन भी किया गया। इससे समुद्री संसाधन के उपयोग को लेकर अनेक प्रश्न उठाए जाने लगे और अंततः उन्नीस सौ बिरासी में अंतर्राष्ट्रीय समुद्री कानून की घोषणा की गई। इसे अनक्लॉज के नाम से जाना जाता है, जिसका पूरा नाम है United Nation Convention on Law of Seas.
इसके अंतर्गत कोई भी देश अपने देश की सीमा से 320 किलोमीटर की दूरी तक के भाग का उपयोग राष्ट्रीय समुद्री संसाधन के रूप में कर सकता है। यदि दो देशों के बीच की समुद्री दूरी 320 किलोमीटर से कम है तो दोनों के बीच विभाजक रेखा निर्धारित की जाती है। 320 किलोमीटर से आगे स्थित समुद्री क्षेत्रों को अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संसाधन माना गया है। इसका उपयोग कोई भी देश नहीं कर सकता है। इसका उपयोग सिर्फ समुद्री मार्ग परिवहन तथा अनुसंधान कार्य के लिए किया जा सकता है। किसी भी देश की इकोनॉमिक एक्सक्लूसिव जोन समुद्री सीमा से 200 नॉटिकल मील तक होता है। इस आधार पर भारत का कुल ईईजेड एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन क्षेत्र लगभग 20 लाख किलोमीटर स्क्वायर है। समुद्री संसाधन को चार प्रमुख वर्गों में बांटा जा सकता है। पहला खाद्य संसाधन, दूसरा रासायनिक संसाधन, तीसरा खनिज संसाधन, चौथा ऊर्जा संसाधन। अब हम लोग एक एक कर इन संसाधनों का विशद वर्णन करेंगे। पहला है खाद्य संसाधन। समुद्री स्रोत से कई प्रकार के खाद्य पदार्थ प्राप्त होते हैं। इसमें मछली, समुद्री वनस्पति, हिमशिलाखंड तथा सामान्य नमक प्रमुख है। इसमें मछली सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। विकासशील देशों में यह न सिर्फ खाद्य की आपूर्ति करता है, बल्कि इससे पोषक आहार की समस्या का भी समाधान होता है। जापान जैसे विकसित देशों में भी यह खाद्य आपूर्ति का प्रमुख स्रोत है। समुद्री वातावरण में करीब पाँच हज़ार प्रकार की मछलियाँ पाई जाती है, जिनमें से करीब 500 मछलियों का ही दोहन हो पाता है। समुद्री मछली को तीन प्रमुख वर्गों में विभाजित किया जाता है।
पहला है पेलाजिक या वेलापवर्ती। ये समुद्री सतह पर पाई जाती हैं। Tuna, salmon, pilchard, sardine, herring, जिसे कि गरीबों की मछली कहा जाता है, इत्यादि पेलाजिक क्षेत्र में पाई जाने वाली प्रमुख मछलियाँ हैं। इस वर्ग के मछलियों को क्लूपियार्ड भी कहते हैं। दूसरा वर्ग है डिमर्सल अर्थात तलमज्जी। यह समुद्री नीतल में रहते हैं। प्रकाश के बिना भी यहाँ रहने वाली मछलियाँ जीवित रह सकती है। इस वर्ग की प्रमुख मछलियों में कॉड, हैलीबुत, हेडकॉक, क्लाउडर्स इत्यादि मछलियों को शामिल किया जाता है। तीसरी प्रमुख प्रकार है एनाडोर्मस। यह स्थानांतरित मछली है जो समुद्र में रहती है, लेकिन प्रत्येक वर्ष तैरकर नदी के मुहाने तक पहुँचती है। सालमन इसका प्रमुख उदाहरण है। लगभग 90 प्रतिशत समुद्रीय मछलियाँ का उत्पादन प्रशांत व अटलांटिक महासागरों से होता है। हिंद महासागर का योगदान इसमें मात्र 10 प्रतिशत के लगभग है। मछली उत्पादन की दृष्टि से निम्न भौगोलिक प्रदेश विशेष रूप से महत्वपूर्ण है। पहला है उत्तर पूर्वी अटलांटिक क्षेत्र। इसका विस्तार स्पेन के तट से लेकर व्हाइट सागर तक है। यह क्षेत्र कॉड मछली का क्षेत्र है। इसी क्षेत्र से प्रतिवर्ष विश्व का लगभग 60 प्रतिशत से अधिक कॉड मछली का उत्पादन होता है। नॉर्वे कॉड मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश है और यह मछली पकड़ने का सबसे प्रसिद्ध केंद्र भी है। दूसरा प्रमुख मत्स्य उत्पादन क्षेत्र है उत्तर पश्चिमी अटलांटिक। इसका विस्तार स्पैरो पॉइंट से डेविस स्ट्रेट तक है। यूएसए व कनाडा यहाँ के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हैं। न्यू फाउंडलैंड का तटवर्ती क्षेत्र सर्वाधिक मछली उत्पादन करता है। ठंडी व गर्म जलधारा के मिलने के कारण इस क्षेत्र में प्लैंकटन की बहुलता होती है, जिससे मछलियाँ उस प्लैंकटन की ओर आकर्षित होती है और उन्हें पर्याप्त मात्रा में भोजन भी मिलता है, जिससे यहाँ पर मछलियों का तीव्र विकास होता है। विश्व प्रसिद्ध ग्रैंड बैंक यहीं स्थित है, जो लगभग छियानवे हज़ार किलोमीटर स्क्वायर क्षेत्र पर फैला हुआ है।
अन्य बैंकों में George bank, La Habe, bank Berry, Sable द्वीप, सेंट पियरी इत्यादि प्रमुख हैं। मत्स्य उत्पादन का तीसरा प्रमुख क्षेत्र उत्तर पूर्वी प्रशांत महासागर है। इसका विस्तार मैक्सिको के तट से लेकर बेरिंग सागर तक है। मैक्सिको के अलावा अमेरिका व कनाडा इस क्षेत्र के प्रमुख उत्पादक देश हैं। यह क्षेत्र अर्थात उत्तर पूर्वी प्रशांत महासागरीय क्षेत्र सालमन एवं हैलीबुत मछलियों के लिए प्रसिद्ध है। कोलंबिया व फ्रेजर नदी के मुहाने के सहारे बड़ी मात्रा में सालमन मछलियाँ पकड़ी जाती है। इस मछली की चर्चा हमने पीछे भी की थी कि यह एक एनाडोर्मस किस्म की मछली है जो स्थानांतरित होती रहती है। ये समुद्र में रहती है, लेकिन प्रत्येक वर्ष तैरकर नदी के मुहाने तक भी पहुँचा करती हैं। मत्स्य उत्पादन का चौथा प्रमुख क्षेत्र है उत्तर पश्चिमी प्रशांत महासागर। इसका विस्तार ताइवान से लेकर बेरिंग स्ट्रेट तक है। विश्व के प्रसिद्ध मछली उत्पादक देश चीन, जापान इसी क्षेत्र में आते हैं। Herring, salmon, cod, sardine, mackerel जैसी मछलियाँ इस क्षेत्र में प्रचुरता प्रचुरता से पाई जाती हैं। एक अन्य महत्वपूर्ण मत्स्य उत्पादन क्षेत्र है पेरू तटवर्ती क्षेत्र। इसका विस्तार पेरू एवं उत्तरी चिली तट पर है। यहाँ एंकोवार किस्म की मछलियों का उत्पादन किया जाता है, अर्थात समुद्र से मछलियाँ पकड़ी जाती है। इन पाँच महत्वपूर्ण क्षेत्रों के अलावा सुदूर दक्षिण में अंटार्कटिका के समीप क्रील व व्हेल मछली पकड़ने का कार्य भी किया जाता है। जापान जैसे देश इस क्षेत्र में मछली पकड़ने का कार्य करते हैं। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद से मछली उत्पादन में काफ़ी तेज़ी से वृद्धि हुई है। जैसे कि वर्ष 1948 में कुल मत्स्य उत्पादन लगभग 19 मिलियन टन था, जो 1988 में बढ़कर बासठ मिलियन टन हो गया। मत्स्य उत्पादन की यह मात्रा उन्नीस में बढ़कर अड़सठ मिलियन टन हो गई और 2005 में यह 113 मिलियन टन के स्तर तक पहुँच गया है।
जापान में समुद्री घास से भी खाद्य पदार्थों का उत्पादन किया जा रहा है। इन घासों से प्रतिवर्ष दो लाख टन घास प्राप्त किए जा रहे हैं। इस प्रकार सऊदी अरब जैसे देश हिमशिला खंडों से स्वच्छ जल प्राप्त करने का प्रयास कर रहे हैं। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स तथा कुवैत जैसे देश समुद्री जल को साफ कर अपने उपयोग के लिए स्वच्छ जल की प्राप्ति कर रहे हैं। विभिन्न देशों में समुद्री जल से सामान्य नमक भी प्राप्त किया जा रहा है। सामान्यतः एक किलोग्राम समुद्री जल में लगभग 35 ग्राम नमक पाया जाता है। समुद्र में मिलने वाले अन्य संसाधनों जैसे रासायनिक संसाधन, खनिज संसाधन एवं ऊर्जा संसाधन का अध्ययन हम लोग अगले क्लास में करेंगे। विद्यार्थियों को यह निर्देश दिया जाता है कि मत्स्य संसाधन के विशद विवरण के दौरान जितने भी मत्स्य उत्पादन क्षेत्र, बैंक या छिछले सागरों की चर्चा हुई है, उनका अवलोकन छात्र एटलस में अवश्य करेंगे।